तो दोस्तों ये है हमारे पास JBL का tune 760 NC wireless over the ear headphone और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसका Unboxing के साथ REVIEW. देखेंगे इसका साउंड ऑफ क्वालिटी कैसा होने वाला है। तो सारी चीज़ें जानने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली वीडियो पर बने रहना है। तो सबसे पहले इसकी बॉक्स की पैकिंग की बात की जाए तो यहाँ पे नीचे की तरफ देखो तो यहाँ पे फास्ट पेयरिंग दे दिया गया दोस्तों, गूगल की तरफ से फास्ट पेयरिंग ये काफ़ी अच्छा है। और इसके साथ में आप सबको ANC मिल जाता है, यानी कि active noise cancelling इस हेडफोन में है। तो और यहाँ सेंटर में देखोगे तो इस हेडफोन का लुक और डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और फ्रंट के साइड यहाँ पे Tune 760 है। तो अब बॉक्स की बैक साइड के बारे में बात की जाए तो गाइज ये है इसका बॉक्स की बैक साइड की पैकिंग। और यहाँ पे आप देखोगे तो सेंटर में यहाँ पे एक स्टिकर लगा हुआ है, तो आप सबको मैं जूम करके दिखा दूँ पहले। तो गाइज यहाँ पे मैन्युफैक्चर डिटेल और एमआरपी मेंशन है जो कि है seven thousand nine hundred ninety nine rupees. लेकिन ये जो हेडफोन है आप सबको 6500 की रेंज में मिल जाता है। तो गाइज ये ओवरऑल बॉक्स की बैक साइड की पैकिंग है वो कुछ इस टाइप से होने वाला है। यहाँ पे हमारा जो हेडफोन का लुक और डिज़ाइन भी देखने को मिल जाता है। और ये इसके नीचे की साइड है, यहाँ से इस बॉक्स को हम फटाफट से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें इसमें क्या मिल रहा है। तो गाइज इसमें आप सबको एक क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाता है जो कि एक यूज़र मैनुअल है, जिसे कि आप सब चाहो तो रीड कर सकते हो। मैं इसको रख लेता हूँ साइड में और इसके बाद देखते हैं कि हमें इसमें नेक्स्ट और क्या मिल रहा है। इसके बाद नेक्स्ट आप सबको इसमें यूएसबी टाइप से चार्जिंग केबल मिल जाता है जो कि JBL का ब्रांडिंग किया हुआ चार्जिंग केबल है और ऑरेंज कलर का है, तो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है पर्सनली, इसकी क्वालिटी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। इसके बाद नेक्स्ट इसमें आप सबको JBL का ब्रांडिंग किया हुआ 3.5 mm का ऑडियो केबल ऑक्स केबल मिल जाता है जो कि आप अपने हेडफोन को इसको वायर के साथ भी यूज़ कर सकते हो। तो इसकी भी क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है। उसके बाद नेक्स्ट हमें मिल जाता है इसमें हमारा JBL tune 760 NC wireless over the headphone. और अब इसका पहले लुक और डिज़ाइन आप सबको मैं दिखाऊं तो गाइस ये देख लीजिए हमारे पास ये JBL tune 760 NC headphone है और ये फुली ब्लू कलर के साथ है, नेवी ब्लू कलर है और मैट फिनिशिंग के साथ में आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए ये JBL का ब्रांडिंग देखने को मिल रहा है हमें और इसका जो बैंड है वो भी फुली मैट फिनिशिंग के साथ में। तो लुक और डिज़ाइन इसकी काफ़ी अच्छी है और बहुत ही Lightweight भी है। तो सबसे पहले मैं आप सबको इसका ओवर your look दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे राइट वाले पे राइट और लेफ्ट वाले पे लेफ्ट मेंशन है। और ये जो ईयर कप्स के क्वेश्चन की क्वालिटी वो काफ़ी अच्छा, बहुत ही सॉफ्टनेस है। और यहाँ पे आप देखोगे तो JBL का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप अपने हेडफोन का जो साइज़ है वो आप अपने हेड के अकॉर्डिंग स्ट्रेच भी कर सकते हो। तो ये तो नॉर्मली सभी हेडफोन में होता है और इसमें भी आप सबको मिल जाता है। तो बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी ज़बरदस्त है, प्लास्टिक क्वालिटी भी अच्छी, काफ़ी अच्छी है। और साथ में इसका जो ये हमारा जो हेडफोन है ये foldable है, यानी कि इजी टू कैरी है। कहीं भी आपने ले जाना हो तो इसको नॉर्मली इजी तरीके से फोल्ड कर सकते हो और कैरी करना हो तो कैरी कर सकते हैं। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात कीजिए तो बहुत ही गुड है।
तो अब बात कर लेते हैं इसका लुक और डिज़ाइन में। तो यहाँ पे देखिए JBL का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है, जो कि दोनों ईयर कप्स के ऊपर है और मैट फिनिशिंग के साथ में नेवी ब्लू कलर है और प्रॉपर नेवी ब्लू कलर है, फुली मैट फिनिशिंग के साथ में, यानी कि स्क्रैचलेस फिनिशिंग है। तो अब यहाँ पे राइट साइड में आपको बटन मिल जाते हैं मल्टीमीडिया बटन। तो सबसे पहले यहाँ पे पावर ऑन ऑफ बटन है, जिसे कि आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो आपका जो हेडफोन है वो ऑन और ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पे आप सबको एक पावर बटन मिल जाता है और उसके बाद नेक्स्ट आप देखोगे तो यहाँ पे एक छोटा सा बटन और भी है, ये देख सकते हो। तो ये है ए एन सी बटन। अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपका जो हेडफोन का ए एन सी यानी कि नॉइज़ कैंसिलिंग है वो ऑन हो जाता है और ऑफ भी हो जाता है। सेम इसी बटन से आप ए एन सी को ऑन या ऑफ कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑक्स इनपुट ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप सब वायर के साथ भी अपने हेडफोन को यूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट यहाँ पे थ्री बटन मिल जाता है, जो कि सेंटर बटन में प्ले पॉज का बटन है और यहाँ से आप कॉल को अटेंड भी कर सकते हो, यानी हैंड फ्री का भी ऑप्शन मिल जाता है। और साथ में यहाँ प्लस माइनस का बटन है, जिससे कि आप वॉल्यूम को इंक्रीज और डिक्रीज भी कर सकते हो और सॉन्ग को भी नेक्स्ट और प्रीवियस कर सकते हो। और इसके साथ में आप इसी लेफ्ट राइट वाले पार्ट में ऊपर की साइड देखो तो यहाँ पे टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जिसकी मदद से आप सबको अपने हेडफोन को चार्ज करना होगा। और साथ में एक छोटा सा जो एलईडी इंडिकेशन है जो कि चार्जिंग शो करता है। तो ओवरऑल जो इसके काफ़ी सारे फंक्शन है वो सब आपको राइट वाले ईयर कप्स में ही मिल जाते हैं और यहाँ से आपको टाइप सी से अपने हेडफोन को चार्ज करना होगा। तो ये थे इसके कुछ बटन के फीचर वगैरह। अब बात कर लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशन और फीचर के बारे में। तो guys JBL tune 760 NC में आप सबको लेटेस्ट Bluetooth वर्जन 5.0 का सपोर्ट मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। कनेक्टिविटी में किसी भी तरह का यूज़ नहीं होने वाला। इसमें गूगल का फास्ट पेयरिंग मोड है, यानी कि अगर आपका फ़ोन का Bluetooth तो ऑफ है स्पेशली एंड्रॉयड वास्ते, तो ऑटोमेटिक आपके स्क्रीन के ऊपर पेयरिंग मोड बन के आ जाता है, वहाँ से आप पेयर कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट में आप सबको ड्यूअल पेयरिंग ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि दो डिवाइस के साथ आप कंटिन्यू इसको पेयर कर सकते हो। नेक्स्ट इसमें आप सबको ऑक्स वायर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप कंटिन्यू वायर के साथ भी यूज़ कर सकते हो। साथ में इसमें फोर्टी एम का ड्राइवर साइज मिलता है, जिससे कि बेस क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और ए एन सी का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी के साथ आने वाला। और अब इसकी प्ले टाइम की बात की जाए तो गाइस इस हेडफोन में आप सबको फिफ्टी आवर्स का प्ले टाइम मिल जाता है, जो कि विदाउट ए एन सी के साथ है। अगर आप ए एन सी पे यूज़ करोगे तो थर्टी फाइव आवर्स को यूज़ कर सकते हो। और अब इसका चार्जिंग की बात की जाए तो इससे आप दो घंटे में फुली चार्ज कर सकते हो, प्लस ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। और ओवरऑल दोस्तों ये देखा जाए इसका लुक और डिज़ाइन के बारे में तो काफ़ी अच्छा है। अब बात कर लेते हैं इसका साउंड ऑफ क्लैरिटी कैसा होने वाला है। तो गाइस मैंने इसको पर्सनली यूज़ करके देखा तो इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, बेस भी मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। और अब बात करते हैं इसका नॉइस कैंसिलिंग। तो नॉइस कैंसिलिंग गाइस अगर मैं बात करूँ प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग, यानी कि सेवन थाउजेंड के अंडर में अगर आपको एक हेडफोन में जिसमें नॉइस कैंसिलिंग काफ़ी अच्छा हो तो ये हेडफोन मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि इसका जो नॉइस कैंसिलिंग मैंने फील किया वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो अब बात कर लेते हैं इस हेडफोन को बाई करना चाहिए या नहीं।
तो अगर बाई करने के बारे में बात करें तो गाइज़ अगर आप सबको चाहते हो कि अगर आप सबको एक best wireless over the headphone चाहिए तो अगर प्राइस रेंज आपका सेवन थाउजेंड के अंडर है तो मेरे ख्याल से आप सब इस हेडफोन को बाई कर सकते हो, क्योंकि इसका लुक और design over there comfortable plus noise cancelling और बेस क्वालिटी और माइक की क्वालिटी ओवरऑल इस रेंज के अंदर सुपर्ब है। आप सब इसको नॉर्मली इजी तरीके से बाई कर सकते हो। काफ़ी अच्छा हेडफोन है ये, पर्सनली मैंने यूज़ किया है। तो दोस्तों आप सबको ये हेडफोन कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप सबको हेडफोन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप सबको इससे रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो गाइज़ अगर आप सबने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही न्यू गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।